एपिसोड की शुरुआत कुछ यूं होती है कि चोई एंजल मीसन को चिकन खिलाने लेकर जाता है। वहां पर देर होने की वजह से वो दोनों एक दूसरे से बातें करने लगते हैं और चोई मीसन को बोलता है कि वो बहुत ही शर्मीला है और उसे कुछ भी समझ नहीं आ रहा है। वो मीसन से कन्फेस तो करना चाहता है मगर क्या कहे इसे ये कुछ भी पता नहीं है। फिर चोई इसके सामने घुटनों पर बैठकर इसे ऑफिशियल डेट के लिए प्रपोज करता है और मीसन मान जाती है और दोनों अपना चिकन पकड़े वापस अटकेलियां करते घर वापस चले जाते हैं। मिस्टर चुन्ने के कैफे पर शो के बाद रखी गई पार्टी में सब लोग शो और इधर उधर की बातें कर रहे होते हैं। स्योंग हायोन और वेंग जी वोन बोरा की मां से उसकी डिलीवरी के बारे में पूछ रहे होते हैं कि उसकी डिलीवरी में से कितना टाइम रहता है और यहाँ पर तो कोई हॉस्पिटल भी नहीं है तो फिर वो क्या करेंगी। जिस पर बोरा की मां इनको बताती है कि यहाँ से एक या दो घंटे दूर की फासले पर हॉस्पिटल है और उसकी डिलीवरी में अभी एक माह बाकी है। मगर फिर मिस हुआ जोंग और मिस जोनम सूक की लड़ाई शुरू हो जाती है। मिस हुआ जोंग उसे डांटती है कि तुमने शो में जाने के लिए इतनी ज्यादा एक्साइटमेंट क्रिएट कर रखी थी, मगर ये क्या तुमने शूटिंग के दौरान इतना गंदा परफॉर्म किया है, मुझे बिल्कुल भी उम्मीद नहीं थी। तभी मिस्टर चुंजे अपने हाथ में कुछ लेकर आते हैं और इन सबको बोलते हैं कि उसने पिजन इनके लिए रोस्ट किया है, मगर जब वो प्लेट सामने रखते हैं तो सब देखकर हैरान होते हैं कि ये तो पिजन नहीं है। जिस पर मिस्टर चुंजे इनको कहते हैं कि वो तो मजाक कर रहा था, पिजन नहीं बल्कि ये तो चिकन है। और फिर सबके सब लोग हंसने लगते हैं। मिस्टर चुंजे चिकन की ड्रम स्टिक उठाते हुए कहता है कि ये भला मैं किसको देने लगा हूँ, क्योंकि वो सबके सब लोग आज के दिन स्योंग हान से काफी खुश होते हैं कि स्योंग ने आखिर इन सब को टीवी पर आने का मौका दिया था। तो मिस्टर चुंजे कहते हैं कि ये ड्रम स्टिक खाएगा स्योंग हायन। दूसरे को तभी फौरन से यून की बात याद आ जाती है कि स्योंग हायन को ड्रम स्टिक खाना बहुत पसंद है, तो वो जेलस फील करने लगता है और मिस्टर चुंजे के स्योंग हायन को दी जाने वाली ड्रम स्टिक छीन कर खुद फौरन से खा लेता है। वो सबके सब लोग हैरानगी से दूसरे की तरफ देख रहे होते हैं, मगर मिस्टर चुंजे दूसरी ड्रम स्टिक उठाते हुए कहता है कि कोई बात नहीं, हमें चिकन को thanks कहना चाहिए जिसकी दो ड्रम स्टिक्स होती हैं तो दूसरी ड्रम स्टिक स्योंग हान खा लेगा। मगर ये क्या डूसिक दोबारा से उनके हाथ से खींच कर वो ड्रम स्टिक भी खुद खा लेता है और मिस्टर चुंजे उसके मुंह से छीनने लगते हैं, मगर स्योंग हान उसे कहता है कि कोई बात नहीं। और स्योंग हान ब्रेस्ट खाते हुए डूसिक को काफी गौर से देख रहा होता है कि आखिर इस पागल को क्या हुआ है, ये इस तरह की हरकतें क्यों कर रहा है। फिर हम देखते हैं कि खाना खाने के बाद डूसिक फौरन से ही कैफे से बाहर निकल आता है और उसके हाथ में स्नैक्स होते हैं और स्नैक्स खाते हुए वो खुद को एनालाइज कर रहा होता है कि आज वो क्या कर रहा था। तभी स्योंग हान भी उसके पास आ जाता है और उससे स्नैक्स खाने के लिए मांगता है, जिस पर डूसिक उसे एक ही स्नैक पकड़ाता है। स्योंग हान वो खाने के बाद दोबारा से उससे मांगता है तो डूसिक उसे गुस्से से कहता है कि ये लो, तुम सारे की सारे ही खा लो। तभी स्योंग हान उससे उसके बिहेवियर के बारे में पूछता है कि तुम्हें क्या हो गया है, किसी पागल कुत्ते ने काटा है जो तुम इस तरह की हरकतें कर रहे हो। तो डूसिक उसे बताता है कि नहीं, बिल्कुल भी नहीं, बल्कि मैं तुमसे काफी ज्यादा जेलस हो रहा हूँ। स्योंग हान उसे कहता है कि तुम मुझसे जेलस हो रहे हो, मुझ में ऐसी क्या खास बात है। तो डूसिक उसे कहता है कि यून ने उसे बताया था कि उसे ड्रम स्टिक खाना बहुत पसंद है और यून उसे इसकी केयर करने का भी बोल रही थी, जो कि उसे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा है। तो स्योंग हंसते हुए कहते हैं कि अच्छा तो तुम मुझसे जेलस हो रहे थे, तुम तो मुझसे जेलस होने के बजाय मुझ पर रहम खाओ, तुमने सोचा नहीं कि तुम कितने ज्यादा लकी हो कि तुम्हें यून हाइजन मिल गई, जेलस तो मुझे तुमसे होना चाहिए ना कि तुम्हें मुझसे। तभी डूसिक को उसकी बात समझ आ जाती है कि वाकई वो तो लकी है, स्योंग हाइन के पास ऐसा है ही क्या। यून सिर्फ एक दोस्त होने के नाते उसकी केयर करने का बोल रही थी क्योंकि वो काफी अरसे तक एक दूसरे के साथ रहे थे। तभी इन दोनों के बातें करते हुए ये डायरेक्टर जी और राइटर वैंग जी वुन भी बाहर निकल आते हैं क्योंकि वो बताते हैं कि अंदर काफी ज्यादा शोर हो रहा है। मिस हुआ जोंग और मिस्टर चैंग योंग गुक की दोबारा से लड़ाई स्टार्ट हो जाती है। इन सब के ड्रामे तो वहाँ पर लगे ही रहते हैं। तभी डूसिक इन सबको वहाँ पर बिठा कर और खुद वहाँ से चला जाता है कि वो ये सब कुछ मजीद नहीं सुन सकता है क्योंकि अंदर से तो वो फौरन से यून से मिलने के लिए बेकरार हो जाता है। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि यून और मीसुन एक दूसरे के साथ बैठी बातें कर रही होती हैं। तभी मीसुन यून को बताती है कि चोई इंचल ने उसे आज ऑफिशियल डेट के लिए प्रपोज किया है, जिसे सुनकर यून काफी ज्यादा खुश होती है कि चलो तुम्हारा प्रॉब्लम भी सॉल्व हो गया है। तभी मीसुन यून से कहती है कि जब हम दोनों ऑफिशियली डेट कर रहे हैं, दूसरे को चोई इंचल भी एक दूसरे के फ्रेंड हैं, तो क्यों ना हम लोग डबल डेट पर जाएं। यून अभी डबल डेट के बारे में सोच ही रही होती है कि उसके डोर पर बेल होती है और यून देखने बाहर जाती है तो डूसिक वहां पर उसे बैठा नजर आता है और उसे अपने पास बैठने को कहता है। तो यून उसे कहती है कि दिन को तो तुम काफी ज्यादा नाराज होकर मुझसे चले गए थे यहाँ से, तो अब तुम्हें क्या चीज यहाँ पर खींच लाई है। तो डूसिक उसे कहता है कि वो उसके बगैर नहीं रहना चाहता था, वो उसे देखना चाहता था, इसलिए वो उसके पास आ गया है। फिर वो उसे अपने दिन के बिहेवियर पर सॉरी कहता है कि उसे बिल्कुल भी इस तरह से बिहेव नहीं करना चाहिए था। फिर वो यून को कहता है कि ना जाने उसे क्या हो गया है, उसने यून के साथ डेट से पहले अपनी ये वाली साइड कभी भी नहीं देखी थी, उसे रोज रोज अपनी एक नई साइड देखने को मिल रही है। फिर वो यून को बताता है कि आज वो कितना ज्यादा जेलस हो गया था कि उसने स्योंग हान से छीन कर ड्रम स्टिक्स भी खा ली। तो यून उसकी बात सुनकर हंसते हुए कहती है कि तुमने मेरे साथ डेट के बाद खुद की नई नई साइडें देखना शुरू कर दी हैं और मैं भी तुम्हारी नई नई साइड्स देख रही हूँ। आज मैंने तुम्हारी बहुत ही क्यूट और एडोरेबल साइड देखी है जो कि मुझे बहुत पसंद आई है। तो डूसिक इसे कहता है कि इसका मतलब है तुमने मुझे माफ कर दिया है। तो यून कहती है नहीं, मैंने सिर्फ कहा कि तुम चार्मिंग लग रहे हो और क्यूट लग रहे हो, तुम्हारी अपॉलोजी के बारे में तो मैं अभी सोचूंगी। अगली सुबह यून और डूसिक डेट पर जाने के लिए तैयार होकर गोंगजन से बाहर जाते हैं। डूसिक यून की तारीफ करता है कि वो बहुत खूबसूरत लग रही है और दोनों सबसे पहले एक आर्ट गैलरी में जाते हैं जहां पर डूसिक और यून आर्ट्स को देख रहे होते हैं तो यून डूसिक से इसकी फेवरेट आर्ट के बारे में पूछती है, जिस पर डूसिक इसको बोलता है कि इसे कम्प्लेक्स आर्ट्स के बजाय सिंपल और सादा जल्द समझ आ जाने वाली पेंटिंग्स देखना पसंद है। तभी यून इसके सादा आर्ट को देखकर इससे पूछती है कि तुम्हें तो इस आर्ट के बारे में काफी ज्यादा नॉलेज है, तुम तो इंजीनियरिंग के स्टूडेंट थे, तो तुम्हें कैसे आर्ट के बारे में मालूम है, क्या तुमने इसके बारे में पढ़ा है? तो डूसिक इसे बताता है कि नहीं, मैंने इसके बारे में पढ़ा नहीं है, बल्कि कॉलेज के डेज में मैं आर्ट्स की क्लासेस लिया करता था। तो यून हैरानगी से कहती है कि आर्ट्स की क्लासेस, इसका क्या मतलब हुआ, क्या किसी लड़की का चक्कर था? तो डूसिक खामोश हो जाता है और उसकी बात टालने लगता है। यून देखती है कि वो उसकी बात को गोल करने की कोशिश कर रहा है, तो यून काफी देर तक इसे पकड़े रखती है कि क्या वो तुमसे बड़ी थी या छोटी, क्या वो इससे ज्यादा खूबसूरत थी, वो क्या करती थी, कौन थी, दोनों को मोहब्बत कैसे हुई और क्या वो दोनों एक दूसरे से मोहब्बत करते थे, कितने अरसे एक दूसरे के साथ रहे थे। मगर डूसिक तो टस से मस भी नहीं होता है और उसको कुछ भी नहीं बताता है, बल्कि इसका ध्यान किसी और तरफ लगा देता है और यून के उसके किसी लड़की के साथ चक्कर होने की बात दरमियान में ही रह जाती है। यून के साथ साथ हमारे लिए भी ये बात सीक्रेट ही रह जाती है कि क्या वाकई डूसिक की जिंदगी में कोई लड़की शामिल थी, तभी तो वो इतना खामोश था और यून को कोई जवाब भी नहीं दे रहा था। इसके बाद यून डूसिक के लिए एक खूबसूरत सा ड्रेस खरीदना चाहती है, जिसके लिए वो उसे मेल सेक्शन में लेकर जाती है और इसे ढेर सारे ड्रेसेस ट्राई करवाना चाहती है, मगर डूसिक ऐसा करने से इनकार करता रहता है कि उसे कोई भी ड्रेस ट्राई नहीं करना है, वो अपने कपड़ों में ही बहुत ज्यादा खूबसूरत लग रहा है। मगर यून उसे कहती है कि उसे इसके लिए तो ये सब कुछ करना पड़ेगा, मगर डूसिक फिर भी नहीं मान रहा होता है। तो यून उसे कहती है कि सिर्फ दस ड्रेसेस ही ट्राई करके मुझे दिखा दो। फिर डूसिक उसे बारी बारी सब के सब ड्रेस ट्राई करके दिखाता है, मगर यून को कोई भी पसंद नहीं आ रहा होता है। उसे लगता है कि सबके सब उस पर खूबसूरत लग रहे हैं। सबके सब ड्रेसेस ट्राई कर लेने के बाद यून को लगता है कि डूसिक ने जो सबसे पहले ड्रेस पहना था वही बहुत खूबसूरत लग रहा था। वो उसे ही काउंटर पर पैक करवा लेती है और डूसिक जब पे करने लगता है तो यून कहती है कि ये इसकी तरफ से गिफ्ट है, मगर डूसिक लेने से इनकार करने लगता है। तो यून उसे कहती है कि बिल्कुल भी नहीं, इनकार करने की जरूरत नहीं है, मुझे पता है कि तुम्हारी बर्थडे आने वाली है, तो ये बर्थडे का एडवांस गिफ्ट समझकर अपने पास रख लो। काउंटर पर खड़ा कैशियर इन दोनों की मोहब्बत देखकर कहता है कि डूसिक को तो इस पर फख्र करना चाहिए, उसे इतनी अच्छी गर्लफ्रेंड मिली है, और वो दोनों खुशी खुशी अपना गिफ्ट उठाए दूसरी तरफ चले जाते हैं। फिर हम देखते हैं कि यून अपने लिए एक खूबसूरत सा डायमंड नेकलेस पसंद करती है और डूसिक को भी दिखाती है कि उसे ये कैसा लग रहा है। डूसिक को भी उसका ये नेकलेस बहुत ही ज्यादा पसंद आता है, मगर जैसे ही यून उसके लिए पे करने लगती है तो डूसिक इसके प्राइस सुनकर शॉक्ड रह जाता है कि ये इतना महंगा है। यून ने ये नेकलेस 5.55 मिलियन डॉलर्स में खरीदा होता है। तो डूसिक उसे कहता है कि क्या ये रियल है? तो यून उसे कहती है कि उसे फेक चीजें पहनना पसंद नहीं है। डूसिक उसकी बात सुनकर खामोश खड़ा हो जाता है। यून भी इस बात को नोट करती है कि डूसिक को शायद उसका नेकलेस खरीदना पसंद नहीं आया है या इसके इतने ज्यादा पैसे खर्च करना पसंद नहीं आया है, जब डूसे को यून अपनी शॉपिंग करके वापस जा रहे होते हैं, तभी डूसे को उसका कॉलेज का फ्रेंड मिलता है, जो कि उससे काफी अरसे से नहीं मिला होता है। फिर वो डूसे के साथ यून को देखकर कहता है कि सॉरी, उसने देखा नहीं और नोट नहीं किया कि उसके साथ लेडी भी है। फिर वो डूसे को कहता है कि हम लोग तो कॉलेज के बाद कभी मिले नहीं, मुझे पता नहीं है कि तुम आजकल कहाँ पर रह रहे हो, मगर मेरा ये कार्ड है, यहाँ पर कॉल करके मुझसे राब्ता जरूर कर लेना। और फिर वो वहाँ से चला जाता है। मगर हम लोग देख रहे होते हैं कि डूसेक अपने इस पुराने फ्रेंड को देखकर कुछ खुश नहीं लग रहा होता है, उसके चेहरे पर उदासी सी आ जाती है और यून भी इस बात को नोट करती है। फिर जब शॉपिंग करने के बाद यून और डूसेक खाना खा रहे होते हैं तो यून उससे अपनी कोई बात बताने लगती है, मगर उसे उदास देखकर वो उसे बुलाती है और उसके बुलाने पर भी डूसेक उसकी तरफ ध्यान नहीं देता है। फिर काफी देर के बाद जब डूसेक को होश आता है तो उससे पूछता है कि क्या वो उसे कुछ कह रही थी, तो यून उसे कहती है कि नहीं, बिल्कुल भी नहीं, वो उसे कुछ भी नहीं कह रही थी। और वो नोट करती है कि डूसेक काफी अफसुर्दा नजर आ रहा है जब से वो अपने दोस्त से मिला है।